हलो मैं डियर लर्नर्स आसा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मैं हूँ अफ्चल आपके यूटूब चैनल मेनेजमेंट स्टडी मंत्रा में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे मार्केटिंग मायोपिया की रिगार्डिंग की बिसेकली मार्केटिंग मायोपिया क्या होता है इसके रिगार्डिंग डिसकस करेंगे एक छोटा सा कंसेप्ट पर बहुत इंपोर्टन कंसेप्ट है तो बिसेकली देखते हैं कि जो मार्केटिंग मायोपिया है वो क्या होता है मार्केटिंग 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 वो क्या करती है पास का तो देख रहे है अपने future के लिए देख रहे है उसके पास दूर द्रस्टी सोच नहीं है तो वो marketing मार्केटिंग मायोपिया कहलाती है तो इसमें आप कह सकते हैं कि जो इसको देखते हैं आपर रीडिंग करते हैं इसकी थीडोर लेविट है यह जो आथर थीडोर लेविट को दिया दा एडिटर आफ जर्नल यह जो हारवार्ट बिजनिस रिवीव वस दा फैस्ट दा थीडोरी उन्होंने सबसे पहले इस थीडोरी को को क्या दा मार्केटिंग मायोपिया यह बेल लोल टर्म है यह मार्केटिंग वल्ड में बहुत ही वेल अनून तर्म है इट वाज एक्चुली दा लिटल आफ इस कल्चर लेबिट पोस्टुलेटिड वर्ल पेट रफ फॉर्व बिजनिस दू फॉल इस एक कीवर्ड को ध्यार रहे है ना सौर्ट इन्टेस्ट मायों से एन एलूशन डेड़ाफ फॉम इस इन इस इन आ इस इन फोकॉल्ड ग्रोथ इंडस्ट्री इसमें बिसिकली वथा ग अब्रस्टी सोच नहीं है आपके पाज, they believe lead to compliancy and the loss of sight of what customer wants, it is said that those people focus more on the original product and refuse to adopt directly the needs and the wants of the customer, इसमें basically क्या होता है, जो customers की need है या जो customers की desire है या उसकी जो wants है उसके according हम अपने products को manufacture नहीं कर रहे है, उसके according हम products में changes नहीं कर रहे है तो उस condition में क्या होता है कि बहुत सारे customer जो होते हैं आपका जो products से लेना नहीं चाहते हैं, तो company basically customers को देखके products नहीं बना रही है उसके according वो चीज़े adopt नहीं कर रही है, उसको refuse कर देती है, to continue growing, company must ascertain and act of their business customer and customers need and desire not bank on the presumptive longevity of the product, तो basically यह बता गया इसमें क्या करती है, वो company है, वो continue grow नहीं करती है, इस विरकार ही customers की need को identify करें, उनकी desire को identify करें या वो क्या चाहते हैं उनको identify करें long term के लिए, इसके बाद इसमें discuss करेंगे एक जो new marketing myopia क्या हो सकता है, new marketing myopia occur when marketers fail to see the broader social contest of business decision sometimes with a disterious result for the organization and society, इसमें क्या होता है new marketing myopia में, जो marketers होते हैं वो fail हो जाते हैं क्योंकि वो social contest के तरीके से नहीं देखते हैं, क्योंकि उनकी जो society है उसे focus नहीं कर रहे हैं और organization क्या result है उस पर focus नहीं कर रहे हैं, इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, जो क्स्टूमर्स की डिजार है उसकी निर्स है, उसके एक नेरो, approach होती है, narrow definition होती है, a failure to recognize the changes, change societal context of business and necessities addressing multiple stakeholders, इसमें यहीं है कि यहाँ पर जो social context है, एक business का उसमें changes को identify नहीं कर पाते हैं, recognize नहीं कर पाते हैं, इसलिए वो failure हो जाती है, अब जो marketing myopia है, इसको हम कैसे remove कर सकते हैं, इसको face करें तो कैसे इससे overcome कर सकते हैं, so सबसे पहले हैं यहाँ पर be a customer focused as possible, जितना ज़्यादा possible हो, आप customer पर focus करेंगे, तभी आप marketing myopia से overcome कर सकते हैं, be consistently innovative, आपको बहुत ही consistently innovative होना परेगा, जो customer की requirement है, उसके according, अपने products में आपको changes करने पड़ेंगे, इना smarter भी में, right, be in a position to control, आपको जो position है उसको अच्छे से control करना पड़ेगा, right, be in a position to understand customer needs and desire and what, जो customers की need क्या है, customers की desire है, उनको आपको अच्छे से understand करना पड़ेगा, be able to conduct regular research program, आपको regular research program है, उनको आपको regularly conduct करना पड़ेगा, be able to adopt to innovative marketing strategy, depending on the customers feedback, जो customers के feedback जो आप लेते हो, उसके according आपको marketing strategy को innovate करना है, आपको नहीनी strategy बनानी है, जो strategy आपके depending on the customers feedback, जो customers का feedback है, उसके according आपको नहीनी marketing strategy को adopt करना है, अब marketing myopia का हम example देखते हैं, जो Nokia है बहुत perfect example है, यह नोकिया लोजिंग इस मार्केट शेयर टो एंड्रॉइड और आई यूएस नोकिया आप देखते हो आज से जब स्टार्टिंग वह था एक बैक में जाते हैं तो मार्केटिंग जो नोकिया था उसका बहुत बड़ा एक मार्केट शेयर था इन हम मॉबाइल इंडस्ट्री कार्पिज में पर वो टाइम के क्यों अब देखो मार्केटिंग विल्कुल जो नोकिया है उसका मार्केट स्यल्स्यों स्य्क्रियद आइशक्षण अ क्योंकि देखो हूं ओट उसके अपने प्रोट्ट्स में इन्यवट्टिव नहीं कर आप प्रोट्सब और प्रोट्स को तो अल्मोस्स उनका मार्केटिंग इंग से खतम हो गया आप देखो एंडरॉइड है उन्होंने देखा कि मार्केटिंग में क्या रिक्वार्मेंट कस्टूमर्स की आई उसनों भी देखा जो एपल वगगरा है उन्होंने भी इदेटिफाइड करा एक बहुत ही बेस्ट एक्जामपल है कोडेक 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 लूजिंग इट्स मार्केट शेयर्ट दुदा सोनी कैमरा विंड दिजिटल कैमरा बूम्ड एंड कोडेक डिनन नले लिया पर ने यह ने ने दिखा कि कॉपडेशन है का क्या requirement कस्टूमर्णा में हम रही डाला नहीं चाहते हैं वो एक डिजिटल तृकर से पिन ड्राइब लगा और ट्राइंस्पर उस पिलकार चाहते हैं क्योंकिक कस्टूमर्णा की रिक्वार्मेंट थे तो उन्होंने डिजिटल केमरा फोकस नहीं करा कोड देखने हैं तो उनका मार्केट शेर अल्मोस खत्म होगा सोनी ने उससे कैप्चर कर लिया अब सोनी के जो मार्केट शेर बहुत हलकर के मार्केट से रिमूव हो रहा है कि बहुत सारी अलग-अलग कंपनी जा रही है जो और कस्टुमर की की यहिट को अडेन्टीफाइव कर रही है उनकी को अडेन्टीफाइव कर रही है आप इसका एक लाप और ले सकते हैं हॉली बुडुड देंट टेलीविजन मार्केट इडवास ओनली फोकस इनदा मूविं मार्केट जीसे आप देखते हो कि जो हॉलीवूड है उसके जो जबकि उन्होंने क्या करा है जो movies है उनका बहुत ज्यादा focus किया है उस बज़े से उन्होंने पूरा जो movie का market है capture कर रखा है क्योंकि सारा focus ही उनका movie पर था पर television अगर market में आते हो तो Hollywood ने कोई इतने ज्यादा नहीं कर रहा है उन्हें market को cover नहीं कर रहा है क्योंकि उनको लगा तो उन्हों सारा focus ही उनका making movies पूर्ण कर दिया रहा है तो basically यह concept marketing myopia का होता है एक short shortness approach होती है एक प्रिकार का अंदर fear होता है एक illness होती है जो उनका पुराना चीजे है उस पर वो result रहते हैं ज्यादा market में अपने प्रेट्स के innovative नहीं करते हैं उसमें ज्यादा adaptability नहीं करते है तो guys अगर आपको यह video अच्छी लगी हो आपके ल चैनल पर नहीं है चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब करिए और साथ में जो बेल आइक है ने उसको on कर दीजिए थैंक यू